हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं मीनाक्षी और एमओएस क्लासेस में हम 15 चैप्टर जो 15 पार्ट हमने अनुवाद किया था उसका अभ्यास कार्य कंप्लीट करेंगे। पाठ का पहला प्रश्न है, दिए गए गीत को सस्वर में गाएं। तो इस पाठ का अनुवाद हम पहले कर चुके हैं, तो इसको गा के पढ़ना था स्वरों में, तो वो हमने रीड कर लिया है। गा के भी इसको पढ़ा जा सकता है, लेकिन हमने अनुवाद कंप्लीट कर लिया है। प्रश्न नंबर दो है, एक पदेन उत्तरत, यानी कि वन वर्ड में आपको उत्तर देने हैं जो हम हर बार करते हैं। पहला प्रश्न है, का विहसती, उत्तर है धरणी। दूसरा प्रश्न है, किम विकसती, क्या विकसित होता है? कमलम। व्याघ्र कुत्र गर्जती? विपिने, यानी कि जंगल में। हरिण कुत्र खादती, हिरण जो है वो कहाँ पे खाता, किम खादती? नवघासम, हिरण क्या खाता है? नई घास को खाता है। मंदम कह गच्छति, धीरे धीरे कौन चलता है? उसका नाम क्या था? ऊंट। ऊंट धीरे चलता है। अगला प्रश्न है, रेखांकित पदानी, जो रेखांकित पद हैं उनको क्या करना है आपको? आधृत्य रेखांकित पद को प्रश्न निर्माण कुरुत, प्रश्न निर्माण करना है, जैसे कि हर बार हम करते हैं। ऊपर एक सेंटेंस दिया हुआ है, उस सेंटेंस को हमें क्या करना है? प्रश्न में परिवर्तित करना है। जैसे पूर्ण विराम हटा के प्रश्नवाचक चिन्ह लगाना है, और जैसे अंडरलाइन शब्द है उसको हटा के हमको क्या करना है, वहाँ पे एक प्रश्नवाचक शब्द जोड़ देना है। पहला है, जैसे देखें, सलीले नौका सेलती, सलीले का सेलती। तो पहले वाक्य में क्या पूछा गया था कि नदी में पानी पर क्या तैरता है। तो हमने प्रश्न पहले पूछा है पानी पर नौका तैरती है, तो हमने उसका प्रश्न बनाया सलीले का तैरती का सैलती, यानी कि पानी पर क्या तैरती है। ऐसे ही दूसरे ख भाग में देखेंगे, पुष्पेषु चित्र पतंगा डयन्ते, फूलों पर जो तितलियां हैं वो उड़, उड़ती है या मंडराती है। तो हम प्रश्न कैसे बनाएंगे? कुतः चित्र पतंग चित्र पतंगा डयन्ते, कहाँ पर, ये किस पर जो है तितलियां वो घूमती हैं। अगला है उष्ट्र उष्ट्र पृष्ठे भारम वहति, कह पृष्ठे भारम वहति, ये प्रश्न बनेगा। धावन समय अश्व किम अपि न खादति, कदा अश्व किमपि न खादति, दौड़ते समय नहीं खाता है, तो हमने धावन समय हटा के कदा लिख दिया है उसके स्थान पे और ये प्रश्न बन गया। सूर्य उदिते धरणी वह वहति, विहसति। का कह उदिते धरणी विहसति, ये प्रश्न बनेगा। प्रश्न चार है, मंजुषात समानार्थक पदानि चित्वा लिखत। यहाँ आपको एक बुक में आपको बॉक्स दिया गया है, जो अभ्यास कार्य है, उसमें से आपको क्या करना है, समान अर्थ वाले शब्द इनके सामने लिखने हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देखते, देख रहे हैं, जैसे शब्द है, धरणी शब्द है तो यहाँ पे क्या है, धरणी के सामने उसी का सिमिलर वर्ड आ जाएगा पृथ्वी। फिर है विपिने यानी कि जंगल तो उसी का सिमिलर वर्ड आ जाएगा वने। करालम और उसी का सिमिलर सिमिलर वर्ड है भयंकरम। तो ये इसके समानार्थक शब्द है। फिर है हरिणा, मृग, सलीले, जले, मंदिरे, देवालय। अगला प्रश्न है विलोम पदानी मेलत। जो विलोम शब्द दिए हुए हैं, ये आपको मैचिंग करने हैं। तो ये यहाँ पर ऑर्डर में मैचिंग करके फिर आपको दिखाए गए हैं। जैसे मंदम क्षिप्रम, मंद का मतलब धीरे, क्षिप्रम का मतलब तेज, निच्चय उच्चय धीरे और ऊँचा ज़ोर से, या नीचा ऊँचा भी कह सकते कठोर स्निग्धम यानी कि मुलायम, पुरातनम पुराना नूतनम नया, अपर्याप्तम पर्याप्तम, अपर्याप्त जो पर्याप्त नहीं है और पर्याप्त जिसे पर्याप्त कहते हैं। प्रश्न नंबर छः, उचित कथना नाम समक्षम आम और अनुचित कथना नाम समक्षम न इति लिखित। जो उचित है उसके सामने आम और जो अनुचित है उसके सामने न आपको लिखना है। तो जैसे आम का मतलब होता है हाँ और न का मतलब होता है नहीं, सही और गलत आपको बताना है। उत्तर में यहाँ देखेंगे, धावन समय अश्वः धावती, धावन समय समय अश्वः खादति, के दौड़ते समय घोड़ा खाता है। उत्तर है न नहीं। उष्ट्र पृष्ठे भारम न वहती, ऊँट की पीठ पर ऊँट अपनी पीठ पर भार नहीं ढोता, न, क्योंकि हमने बुक में उसमें चैप्टर में क्या पढ़ा था, भार ढोता है। सिंह उच्चै क्रो क्रोशति न, शेर ऊँचा जोर से क्या कर रहा था, गरज रहा था। नर्दती या गर्जती ये दो शब्द प्रयोग हुए थे, क्रोशति शब्द नहीं हुआ था, वो कोई कर्क, कर्कश जैसी आवाज नहीं दे रहा था, ठीक है। अगला है पुष्पेशु चित्रपतंगा डयन्ते आम, फूलों पर जो तितलियां हैं वो मंडरा रही थी, हाँ। वने व्याघ्र गर्जती, और वन में वन में बाघ जो है वो गरजता है, आम, हाँ। हरिणा नवघासम न खादति न। अधोलिखितानि पदानि निर्देश अनुसारम परिवर्तयत, यहाँ जो दिए गए हैं उनको निर्देश के अनुसार यानी कि जो ब्रैकेट में पूछा गया है उस वचन और विभक्ति में परिवर्तित करना है। यहाँ उदाहरण में देखेंगे, जैसे यथा का मतलब है जैसे चित्र पतंगा चित्र पतंग इसका प्रथमा विभक्ति एक वचन में, बहुवचन में बनेगा चित्र पतंगा आ की मात्रा भी आ जाएगी और विसर्ग भी आ जाएगा। भल्लू का शब्द है, उसका तृतीया एक वचन बनेगा, एक वचन में बनेगा तृतीया विभक्ति में भल्लुकेन। उष्ट्र का पंचमी द्विवचन में होगा उष्ट्रभ्याम। हरिण सप्तमी बहुवचन बनेगा हरिणेशु। इस प्रकार से ये शब्द बनेंगे। व्याघ्र का द्वितीय एक वचन में बनेगा व्याघ्रम। घोटक राजा का संबोधन एक वचन में बनेगा हे घोटक राजा। अगला प्रश्न है, चित्र चित्रम दृष्ट्वा मंजुषात पदानि च प्रयुज्य वाक्यानि रचयत खग। यहाँ पर शब्द दिए हुए हैं। यहाँ पे एक चित्र भी दिया हुआ है स्टूडेंट, ये देखिए आपके बुक में जो दिया हुआ है चित्र है कि ये क्या है, सुबह का एक समय है, पार्क है और उद्यान में बच्चे खेल रहे हैं, पक्षी उड़ रहे हैं, फूल खिले हुए हैं। तो इस पूरे चित्र को देखते हुए यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं। इन शब्दों का प्रयोग करते हुए आपको क्या करना है, वाक्य निर्माण करना है, वाक्य बनाने हैं। तो इस चित्र को देखते हुए इन शब्दों का प्रयोग करते हुए ये वाक्य का निर्माण इस प्रकार से यहाँ किया गया है। शब्द कौन से थे? ये थे जैसे खगा, विकसंती, कमलानी, उदिते, क्रीडंती, डयंते आदि ये शब्द दिए थे। तो अब इनका प्रयोग करते हुए इस प्रकार से हमने वाक्य बना लिए। जैसे सूर्य उदयति, चित्र में सूर्य उदय हो रहा है और यहाँ पे सूर्य शब्द का भी हमने यहाँ से इस्तेमाल कर लिया, ये जो बॉक्स है इसमें से देख के। और उदिते भी दिया हुआ है तो उदिते शब्द हमने प्रयोग कर लिया। फिर हम अगला शब्द लेंगे खगा, ये हमें दिया हुआ था उदाहरण में, कूजंती भी दिया हुआ है, इनको मिलाकर एक वाक्य बनाया। ऐसे ही बालाह क्रीडंती, कमलानी विकसंती, चित्रपतंगा डयंते। तो इस प्रकार से इनको देखते हुए यहाँ दिए हुए शब्दों से हमने क्या किया, वाक्यों का निर्माण कर लिया, जो आपको यहाँ इस इस प्रकार से आप देख रहे हैं। तो स्टूडेंट्स ये है इस पाठ का, पाठ पंद्रह का अभ्यास कार्य, पाठ पंद्रह का अभ्यास कार्य जो कि आज हमने कंप्लीट कर लिया और ये बुक भी हमारी कंप्लीट हो गई है। तो मिलेंगे अब हम नेक्स्ट क्लास में नई बुक के साथ, नए अध्यायों के साथ। तो आपने इन सारे चैप्टर्स को, सारे पाठों को पढ़ा और अभ्यास कार्य मेरे साथ में कंप्लीट किया, तो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके बता सकते हैं। और आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब भी करें अगर फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नई बुक के नए अध्यायों के साथ।